सरकार पर बिलकुल भरोसा नहीं है, और सारी चीजे जो है दूर बैठ कर भी कहीं हैं, जनता को भी नहीं है, क्यूंकि मैं जब चलती थी और जनता मेरे साथ चलती थी, सारी महिलाएं मुझे लिपट जाती थी तो वो मुझे कितने बार कहती थी कि बहनी हम तो वोटवा दे दे ए हमार रनिया हम तो वोटवा दे दे तू ही कि दे लेकिन देखिया कहीं चोरी नहों हो जाए हमार वो सरकार जोई चोकिदार ही चोर है तो उस जनता को भी भरोसा नहीं है, तो मैं अपने जनता का जो धन है, अपनी जनता का जो फॉल है, उसी की रक्षा कर रही हूँ, और लगातार करूंगी, तेरा तारिक तक लगातार करूंगी, जो भी निरणे होगा, वो जनता का वो सर्वपरी होगा, ये तो मैं मानती लेकिन कितनी धांदली हुई है चुनाव में ये बिल्कुल सर्वमान्य नहीं होगा कितने बूठ संख्याओं पर इतनी गड़बडी चल रही है और चल रही थी थोड़ी सी तूटी के कारण वापस भेज दिया जाता था नाम गड़बड हो जाते थे बिल्लो जो परची का ट्रे वो नाम अलग है पिठासीन अधिकारी का जो लिस्ट था वो नाम अलग है ये दोनों सरकारी अधिकारी दोनों में सामन जसने दोनों में कोई क्याडो कोडिनेशन नहीं है क्या? जनता को परेशान करने का ठान लिया था इस उस बूथ का उस बूथ पर चला जाना जनता परेशान कई-कई परिवारों के नाम काटशाठ कर दियते कई-कई मोहले के मेरे गाल से 50, 100 घर के नाम काटशाठ कर देते थे तुरकमानपूर में गरबड़ी चल रही है, सुरजकुन में गरबड़ी चल रही है, वाड़ नमबर 60 में बरगदवा में गरबड़ी चल रही है, 39 नमबर के वाड़ में, 381 के बूत पर गरबड़ी चल रही है, बहुत जगा में जाकर मैंने देखा था, थोड़ी थोड़ी के कारण कर देड़ सो दो सो लोगों को वापस भी दिया गया तो यह सारी चीज़े भी हुई मैं समझ सकते हूं क्यूं हुई क्यूंकि काजल निशाद लगातार चली काजल निशाद के साथ मेरे समाजवादी के अपी वरिष्ट पदादी कारी और जितने भी मेरे पारसर प्र रहे हैं खुद का इलाज नहीं कर रहे हैं वो जो कितने लोग कहते थे कि खुंचो स्वा रॉक्तर वा तो सारी चीज़े थी तो कहां गड़बड़ी करें तो ठीक है सरकारी चीजों में गड़बड़ी करें वो की है उन्होंने और इसलिए जो भी जनता ने हमें समर्थन द हंगामा टाइम्स की तमाम खबरों को देखने के लिए हंगामा टाइम्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन दबा लीजिए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक बटन प्रेस कर अपनी प्रतिक्रिया हमारे कमेंट बॉक्स में देना में